हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मा यूटूब चानल नूतन मंत्रास आज मैं ये पीले रंग का घरबूजा दिखा रही हूँ जो अपने आप मेरे गमले में आया हुआ तो ये काफी फल दे रहा था लेकिन बस एक ही फल दिया मैं भी नहीं जानती हूँ कि ये कैसा है अंदर से लेकिन यहां मलेशिया में पीले रंग का घरबूजा काफी अच्छा सा मिलता है जो मैं एक बार खरीद के लाई थी शायद ये वही है तो मैं अब इसे काट के देखती हूँ कि ये कैसा है अभी जर्स्ट मैंने इसको अपने लतर जो था उसका क्रिपर उसे काटा है तो देखूं कैसा है ये ये खर भूजा ही है काफी अच्छा क्योंकि मेरे अपने ये गमले में हुआ है इसलिए बहुत अच्छा लग रहा है अच्छी फीलिंग आ रही है और ये पीला काफी रंग भी पीला काफी अच्छा है इसका मैं बीज हटा देती हूँ इसका मतलब है कि आप खर भूजा बहुत अच्छे से लगा सकते हैं अपने गमले में इसको चील के खाएंगे अब काफी क्रिप्पी है रंग इसका पीला है ये तीन महिने में हो गया था जिस दिन से ये निकला तो आप देखिए इसका काफी अच्छा है मैं खा के देखूं कैसा है उतना मीठा नहीं हुआ है खीरे जैसा लग रहा है तो अपने गमले का ये खरबूजा बहुत बड़ा तो नहीं हुआ क्योंकि मैंने कुछ भी नहीं डाला था अपने आप ये हो रहा था थैंक्यू फ्रेंड्स वर वाचिंग नए नए फ्रूट्स गमले में हो चाहे आप ट्राइ कर सकते हैं अभी मैंने एक पैशन फ्रूट लगाया है जब फल आएगा उसको फिर हम देखेंगे थैंक्यू फ्रेंड्स